mental health issues और जुनाइल डेलिकेंसी, इन दोनों के बीच में क्या कोरिलेशन है, क्या रिलेशनशिप है?
बहुत अच्छा सवाल है आपका, और ये जो आपने क्वेश्चन उठाया ये बिल्कुल सही है। जिन बच्चों में mental health issues हैं वो ही डेलिक्वेंसी की तरफ जाते हैं। जो mental health issues के हमने बताया कि जो जिनको एडिक्शन हो गई है बच्चों को, वो एडिक्शन को पूरा करने के लिए पेटी ऑफेंसेस में इन्वॉल्व हो जाते हैं। पहले पेटी में होते हैं या फिर बड़े ऑफेंस में हो जाते हैं। और ये भी देखा गया है कि जो क्रिमिनल्स हैं, जो एडल्ट हैं, वो बच्चों का सहारा लेते हैं क्राइम करवाने के लिए।
अच्छा।
उनको पता है कि जो हमारा जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है उसमें बच्चों को सजा नहीं होती है, उसमें उसका जो पर्पज है वो रिहेबिलिटेशन का होता है। बच्चा अगर पकड़ा भी जाएगा तो उसकी बेल हो जाएगी तुरंत। तो इसलिए जो बड़े बड़े लोग हैं वो बच्चों को फायदा उठाते हैं। दूसरा, जो बच्चा नेग्लेक्टेड है, जिसको प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं मिला है, पेरेंट्स के साथ नहीं रहते हैं, तो वो बच्चा फिर एंगर में, फ्रस्ट्रेशन में आके जो उसके नीड्स हैं उनको पूरा करने के लिए वो क्राइम में इन्वॉल्व हो जाता है,
अच्छा।
लड़ाई झगड़े में इन्वॉल्व हो जाएगा। पहले छोटा क्राइम करेगा, उसके बाद बड़ा क्राइम करेगा। तो इस तरह से जिनको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है बच्चों को, ज्यादातर वही जो है क्राइम में इन्वॉल्व होते हैं। और ये लोअर क्लास में ही नहीं, मिडिल क्लास में भी जिनके पेरेंट्स प्रॉपर केयर नहीं कर रहे हैं बच्चों की, जो फादर और मदर दोनों काम कर रहे हैं, बच्चों की ठीक से देखभाल नहीं कर पा रहे हैं, ऐसे बच्चे भी डेलिक्वेंसी की तरफ चले जाते हैं। तो एक तरह जो हमारा सोशल जो कंडीशन है वो हमारे चिल्ड्रन डेलिक्वेंसी इन चिल्ड्रन के लिए रेस्पॉन्सिबल है किसी हद तक। इसका आजकल जो एक बात और ऐड करना चाहूंगा मैं कि आजकल जो छोटे परिवार का जो चलन हुआ है कि घर में एक ही बच्चा होता है, उसको एक प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं मिल पाता दूसरे बच्चों को साथ खेलने के लिए, तो उसका अकेलापन महसूस होता है।
वहां से उसको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है और फिर वो डेलिक्वेंसी की तरफ चला जाता है।
जी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे सर आपने साझा किया।
ये मेरी ऑब्जर्वेशन।
तो क्या ऐसा जैसा आप बता रहे हैं कि मेंटल हेल्थ जिनको प्रॉब्लम हो डेलिकेसी के तरफ बढ़ता है, अपराध करने की तरफ बढ़ते हैं। तो क्या वाइस वर्सा अगर हम देखें कि जो लोग अपराध करना शुरू कर देते हैं, भले उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, मेंटल हेल्थ इश्यूज़ ना हो, तो अपराध करने के जब दिशा में बढ़ते चले जाते हैं, तो क्या उनको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम तब डेवलप हो जाती है? तो वाइस वर्सा भी सही हो सकता है ना? ऐसा भी आपने ऑब्जर्व।
ये भी हो सकता है, बिल्कुल। भाई बड़ी कॉमन सी बात है, जो आदमी क्राइम कर रहा है ना, उसको आप नॉर्मल मत समझिए,
हुँ, हुँ,
चाहे वो बच्चा है या बड़ा है, कहीं ना कहीं उसको मेंटल हेल्थ की प्रॉब्लम है।
हुँ।
एक मैं एग्जांपल देके बताता हूं आपको। आप किसी आदमी को अगर घायल देखते हैं तो आपको बड़ा अजीब सा लगता है, एक दया आती है आपके अंदर, ठीक है। हो सकता है आप कुछ लोग ऐसे खून देख के जो है घबरा जाते हैं, लेकिन जो क्रिमिनल है उसके अंदर दया का भाव खत्म हो गया है।
जी, हुँ, अच्छा,
वो चाहे कुछ भी रीजन रहे हैं, उसके फैमिली बैकग्राउंड रहे हैं, कुछ भी रहे हैं, वो आदमी को चाकू भी मारता है, गोली भी मारता है, लूटता भी है। तो एक तरह से देखा जाए तो जो एक ह्यूमन इमोशंस होती हैं वो उसकी खत्म हो चुकी, और वो अपनी नीड पूरी करने के लिए, चाहे वो गलत है सही है, वो क्राइम कर रहा है, चाहे रॉबरी कर रहा है, मर्डर कर रहा है या और तरह क्राइम कर रहा है। तो मेरे हिसाब से जो आदमी क्राइम करता है वो मेंटली हेल्दी नहीं।
अच्छा। तो आपने सर इसमें जो हमने अभी क्वेश्चन डिस्कस किया, इसमें आपने बीच में फैमिली की बात की, कि जो दोनों पेरेंट्स वर्किंग है और बच्चा अकेला पड़ जाता है कई बार, उस अकेलेपन को दूर करने के लिए गलत संगत में चला जाता है और वो फिर वो उस चीज़ में इन्वॉल्व होता चला जाता है।
जी जी।